बच्चों के टिफिन में कुछ हलका फुल का नाश्ता दैना हो या शाम को उनकी छोटी भूक के लिए कुछ नमकीन बनाना हो आज मैं आपके लिए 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 हूँ पीनविल नमकीन की रेसिपी जिसे आप गेस्ट को भी दे सकते हैं मैमान भी खाने के बाद तारीफ करेंगे और इसे हम हल्दी तरीके से बनाएंगे यानि गेहों के आटे से बनाएंगे मैदा का इस्तमाल जीरो करेंगे और आप इसे फ्राई की जगा बेक भी कर सकते हैं इसे और भी हिल्दी बनाने के लिए तुछे लिए आज की जट पट और आसान रेसिपी शुरू करते हैं पेन्विल मठरी या नमकीन बनाने के लिए दो कफ हम गे हूंका अटा ले लेंगे आप चीए तो आटा मैदा मिला के इस्तमाल करें या फिर सिर्फ मैदा भी यूज कर सकते हैं एक छोटी चमच हम इसमें अजवाईन डाल देंगे आधी चोटी चमच हम इसमें कुटी हुई काली मिर्च से इसमें बहुत अच्छा टेस चाता है एक छोटी चमच हम इसमें कसूरी मेथी डाल देंगे कसूरी मेथी इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर लेकिया आता है स्वाद के अनुसार या फिर एक छोटी चमच नमक डाल दें और इसे मिला दें अगर आपको कसूरी मेथी नहीं पसंद है तो आप उसे हटा भी सकते हैं अब हम क्या करेंगे कि इसमें डाल देंगे घी घी की जगा आप तेल का भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन घी से जो आप मनमकीन बनाएंगे न वो जादा खस्ता यानि क्रिस्पी बनते हैं तो मैं सजेस्ट करूँगे कि जब भी आप मोहिन डालें तो इसमें घी का इस्तमाल करें तो यहाँ पे दो बड़े चमच आप पेगला हुआ घी या फिर जमा हुआ एक चमच घी डाल दें मिला दे इसे अच्छे से अब हम क्या करेंगे इसमें पानी डालेंगे और इसे ऐसे गून लेंगे पानी जो है गरम ठंडा नहीं इस्तमाल करना है रूम टेंपरेचर पे जो नॉर्मल पानी यूज़ करते है न वहीं इस्तमाल करना है पानी डालके हमें इसे कड़ा गुलना है थोड़ा सा हमने टाइट रखाया है तो अब हम इसे ढख देंगे और 15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे अब हम इसकी लोई बना लेंगे और इसके बाद रोल कर लेंगे तो यहाँ पे जब इसे पतला बड रोल कर लेंगे तब हम क्या करेंगे? इसकी ऊपर लगा देंगे तेल यहाँ पे हमें पराटे के लिए अलग चीए तो यहाँ पे आप तेल का इस्तमाल करें तो तेल को अच्छे से चारो तरफ ऐसे स्प्रेड कर दें और इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसके उपर थोड़े से मसाले डालेंगे अगर आप बच्चों के लिए बना रहें तो मसाले स्किप करें तो पहले मैंने थोड़ा सा सुखा आटा डाला और इसके बाद यहाँ पर यह चार्ट मसाला पाउडर डाल देंगे और इसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्ज तो यहाँ पर ने मसाले ओफ्चनल है अगर आपको पसंद है तो धनिया जीरा भी डाल सकते हैं आपको मसाला मठरी बनाना है तो नहीं तो सिंपल बस आप इसमें चाट मसाला और लाल मिर्च पाउडर डालें यह देखे तो यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद हम क्या करेंगे इसे रूल करेंगे तो रूल करते वागत आपको ध्यान रखना है कि आपको इसे एक दम एक ही डारेक्शन में रोल करना है इसे हमेल अच्छा पराठा की तरह नहीं रोल करना है बस एक ही डारेक्शन में ऐसे रोल करें यह देखे अब हम नाइफ से दोनों एंड्स को कट कर लेंगे और इसके बाद इसके छोटे-छोटे टूकडे कर लेंगे ऐसे यह देखे तो हमें पीन्वील मटरी बनानी है, तो उसके अंदर जलेवी वाली लेयर आनी चीए. तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कि इसे ऐसे प्रेस करना पड़ेगा, यह देखे, ऐसे. डिजाइन जो है, वो बीच में आ, इस बात का ध्यान रखे, ऐसे प्रेस करते वक्त. और इस मटरी को बनाते वक्त, आपको एक बात का ध्यान रखना है, कि जब आप ऐसे रोटी जैसा रोल करें, तो इसके उपर तेल की लेयर इंग अच्छे से करें. तेल जितना अच्छा लगा रहेगा, उतनी हिसकी लेयर फ्राई करते वक्त निकलेगी. तब हम क्या करते हैं, इसे ऐसे रोल कर लेते हैं, यह देखे, पतला रोल करें, मटरी जितना पतला रोल करेंगे, उतना ही खासता बनता है, यह देखे, ऐसे. तो सेम तरीके से हम सारे मटरी को रोल कर लेंगे, तो यहाँ पर, यह मैंने रोल कर लिया है, यह आप देख सकते हैं, तब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रासेस में, यह देखे, कितना पतला मैंने बेला है इसे. तो इसे fry करने के लिए मैंने तेल गरम करके रखाता पहले से गयास का फ्लेम लो मीडियम रखना है मठरी डालने के बाद हम क्या करेंगे इसे ऐसे पलट देंगे और दोनों साइट से क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे इसे आप हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करें या फिर ज्यादा लो फ्लेम पे नहीं फ्राई करें लो मीडियम फ्लेम रखें उसे ये मठरी जो है वो क्रिस्पी बनते हैं बस अजवाइन डाले, कसूरी मेथी डाले और नमक डाले तो यहाँ पे इसे पलट-पलट के हम दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे मैं यहाँ पे ग्राउंड नर टॉयल का इस्तमाल कर रहे हूँ तो यहाँ पे हमारा एक बैज जो है वो फ्राई हो चुका है इसे हम निकाल लेते हैं ध्यान जाए मठरी जैसे ही ठंडी होगी तभी यह क्रिस्पी होगी गरम में आप इसे नहीं खाए तो आप इसे अच्छे से ठंडा हो जाने दे और यह देखे बच्चों को यह बहुत ही पसंद आता है बहुत ही जादा दिखने में भी अच्छा लगता है और क्या कहता है खाने में इसमें जादा क्रंची निस रहता है क्योंकि लेयर रहती है उसकी वज़े से तो यहाँ पे सारे मठरी मैंने रूल कर लिये हैं यह देखे ऐसे और पहले से आप इसे रूल कर ले और दोनों साइड से जब तक यह गोर्डन ब्राउन नहीं हो जाए तब तक आप इसे फ्राई करें जब भी आप नमक पारे यह सब बनाए न तो गैस का फ्लेम आपको लो रखना है हाई फ्लेम पे अगर आप उसे डालेंगे तो वो तुरंद फूल जाएगा और बाद में सॉफ्ट हो जाएगा तो टेंपरेशर आपको ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो रखना है और धीम याज़ में थोड़ा सा पेशन्स रखके आप इसे पलट पलट के ऐसे फ्राई करें तब यह क्रिस्पी रहते हैं और ज्यादा दिन तक सही रहते हैं यह हमारी पीन वील मठरी बन के तयार है यह दिखने में कितना अमेजिन लग रहा है तो जब आप बच्चों को देंगे ना तो उन्हें बहुत पसंद आएगा आप इसे स्टोर करके कमसे कम दो हफ़ते तक रख सकते हैं पच्चों को यह टिफिन में दे सकते हैं आप इसे ट्रेवल में ले ले जा सकते हैं तो हैना वज़ेदार रेसिपी, तो मसालेदार मठरी की रेसिपी को आप जरू ट्राई करें, ये मठरी आपको बहुत पसंद आएगा, और आप इसे एर टाइट जार में रखके और दो हफते तक आराम से काई, ये हमारा मसालेदार मठरी बन के तियार है, ये आप देख सकते कितना अमेजिन लग रहा है, तो आप इस रेसिपी को जरू ट्राई करें, और ट्राई करने के वाद पसंद आए, तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फेमली के साथ शेयर करना बिल्कुल न भूले,